गाया उस गीत का नाम वेणू की अने सकी सु कहे चरी सकी देखतो सही हमारे प्रियतम हमारे शाम सुन्दर आज कितने सुन्दर लग रहे बरहा पीड़ं नटवर वपुहूं कर्ण यो कर्णिकारं विप्रद वास हकनक कपीशं वेजयं तिम्च मादा रंद्रा नेनों रदर सुधया पूरयं गूप ब्रंदै ब्रिंदार अन्यम् स्वपद रमणम् राविशद गेर के ब्रिंदार अन्यम् स्वपद रहे हैं कि ठाकुर्जी ने त्रोण प्रकार नी सुधाच है देव भूग्या भगवद भूग्या और सर्वा भूग्या गूपी जनों ज्यां प्रभू नू स्वरूप नू वण्डन करें छे केवाचे बरहा पीडम नटवर वपुहू अरी देखतों सही केसो मोरपंग धरायो आज इनने मोरपंग शिंगार रस नू सूचक छे सकी कहे देखतों सही केसो टेड़ो टेड़ो मोरपंग धरायो प्रभू रस सरूप छे अन्य हवे रस नू दान करवानू आपनू मन थयू शिमाप्रभुजी कहे जे जे म घडा मा रस होए तो इ घडा मा ती रस ने बार करवा माटे घडाने थोड़ू रासू करूँ पड़े एम प्रभू आज मोरपंग धरावियो रस नू दान आप करवानी इच्छा प्रकट करें आप रस सुरूप है नटवर सुरूप नटवच्च्च वरवच्च्च वपुह यस्य सह नटवर वपुहू शिमाप्रभुजी बहु सु लेकिन वर धर्म सहित रस का अनुभाव करवाता है शिमाप्रभुजी कहें जेके जम लोकिक नाट्टे मां ओलो जे नटवनु रूप धारण करीन होए न पुरुष ए पोतानी चेश्टाओ थी पोताना शब्दो थी शिरोताओना रदे मां रस जागृत करतो होई छे परन अनतु प्रभुतो कोते रसोवई सहा रस स्वजयोप छे और ए रस स्वजयोप प्रभु नो आनंद लेना बे मार्ग एक संयोग अने ठीका जारे संयोग औने विप्रयोग रस आवे भाव आवे त्यारे ए संपुण आनंद रसनों जी वनुबव करी शके ठाकुर्जी एकज समय मां ग्वाल बालोंने संयोग धी रसनु दान करे छे औने विप्रयोग मां गोपी जनोंने रसनु दान करे छे नटवर्वपू हुँ एससी कृष्ण कैणयोह कैणिकारं कैणिकार के पुष्व कानमा एक बुंडल धराव्या वेजनती माला धारण करी जह अने व्रिंदावनमा व्रिंदारण्यम वेजनु वगारता कायोने चरावता चरावता क्या व्रिंदावनमा आगल धन्वोर वनमा अपधारी रहाँ शिमहा प्रभुजी कह रहें के देखो तीन प्रकार के व्रिंदावन है आधि देविक व्रिंदावन आध्यात्मिक व्रिंदावन अने आधि भौतिक व्रिंदावन लता पताओं ती युक्त जे वन आपणने देखाए इ आधि भौतिक व्रिंदावन ए वनमा भगवान जिया रास लिला करे ए आध्यात्मिक व्रिंदावन अने प्रभुना れて MONols यह आधिदेविक ब्रिंदावन हरते अधिदेविक ब्रंदावन मा आपको प्रभेश करी रहा सहे अन्न गोपीवर ना कन-कन बदल में लगए हो तुदs सखी कहवे लगी अरे सखी बहना ये जीवन को परंफल क्या है आज जीवन नुँ परंफल मुक्ति नथी अक्षण वताम वलविदं न परंविदामह सख्यः पशुननु विवेशेर तयोर वयस्याई वत्राम व्रजेश सुतयोरन वयनु जूष्टाम। येर्वान निपट मनुरत तकताक्ष्यम। वेणु बजाबत रस्टाम्प आजवन वेणु बजाबत श्याबन। मानो चीत्र की शीलिख दाडी मानो चीत्र की शीलिख दाडी सुनत परस्परनाम सुनत परस्परनाम सुनत परस्परनाम सुनत परस्परनाम वेडु बजावत श्याम आजे वर्ण वेडु बजावत श्याम नाद के द्वारा मानो प्रभु एके गोपियन को नाम देदे के प्रुकार रहे प्रभुना नाद मां शब्द पण छे अने नाद पण छे आ बन्ने प्रभु न एवो दिव्य वेडु नाद छे आजे साधारण कोई बात्यों होए एमा नाद प्रगट थाए लेकिन प्रभु जा रहे ए वेडु ने अधुरु पर से जावे तो नाद अने शब्द बन्ने एक साथ प्रगट थाए जे आ विशिष्टा चे अनि सकी कहे छे के आ आँखोनू परंफल श्याम सुंदर नादर्शन करवा ए आँखोनू परंफल चे अशि महाप्रभु जी तो ऑक्ष शब्दती एकादश इंद्रियोंनो संकेत करें कि केवल आखो नो परंफल नहीं अपि तु एकादोश इंद्रियों नो परंफल कि आठ हाकुर्जी मा लागी जाए ये नो आनी सार्थकता चे गुपियां कहती है गुप्यह किमा चरदयों गुष लस्म वेडु दामो दनाधर सुधाम पिगुपियां पिकानाम भुप्ते स्वयं यरवशिष्टरसंगर दिन्यों रश्यत्वचो श्रममचुस्तर गोर्यवाया देखो बड़ो सुन्दर भाव पूपियां प्रकट कर रही है क्या कह रही है अरी सखी यह यह बंसी देख तो सही कि किसे उनकी शाम सुन्दर के अग्रों पर सजी है एक बात कहूं सकी सब्रों रस तो यह पीजा है अपन को तो बचों कुछों मिला है सब्रों रस तो यह पीजा रही है हमको तो बिचार आ रहो है कि यह यह बंसी ने तो इसी कौन सी तपस्या करी कि उनकी अध्रों पर सची है यह ने कई इसी तपस्या करी होगी कौन तपते की यह मुरली कौन तपते की यह रहत गिर्धर मुकही लागी अधर नो कौन रस पी पंसी को पूछी के तुले का तपकियो वो के बड़ी तपस्या करी एक दूसरी सगी कहवे लगी अरे याने कितनी वन्हें तपस्या करी घाम सहन कियो बर्षा सहन करी उनाड़ू चोमाजू घर्मी धंडी शीद बद्धू सहन करी और पची ओलो वासडी बनावाड़ू केटली तपस्याने करी छे प्यारे ये प्रभूना अध्रोपर सजाएली छे एक सखी कहे अरी बहना आवी तपस्या आओ तो युगो युगो ती योगी जन करे छे तो पड़े ने आफल तो नती मड़तू आनू रहस से बीजू कहीं छे आ बीजी सखी कहवा लागी के मने अंदर ती पॉली छे नर्म छे एटले एमने प्रिय छे अंदर से कैसी ए खाल खाली बिल्कुल पॉली यानि जिसके अंदर से राग द्वेश चला गया हो ऐसे भक्त भगवान को प्रिय है एक कहे चे कि जो आने पुता ना छिद्रो भगवान साथे चुपावे न थी भगवान सामे ये पुता ना दोशों ने चुपावे नहीं ये वा भक्त भगवान ने पसंद चे इटले मने लागे चे क्या एमना अदरोपर सजाए ली चे एक सकी कहवे लगी सब बात तो ठीक है लेकिन प्रभू ने याको इतनी इतनी सुविधाएं दी ब्रज जीवन होठन तकिये कर फूलन से जबिछावत है अंगुरत दबाबत पाम जेहि बनबाशुरी मोदन बावत है सखी कहे ये सब बात तो ठीक उनके अध्रोव पर सजी आटली आटली सुविधा ने आपी दिदी ब्रज जीवन होटन तकिये कर अठाकुर्जी ना अधर ये न तकिया खूलन सेज बिछावाते केवा सुन्दर सुकोमल आपना अधरामृत अधर अंगुरत दबावत पाम जेही एक तो येन अधर रुपी तकियाव पर सूड़ावी दिदी पछी आवेणू वगारता क्यारेक पलक उपर नीचे उपर नीचे ने पंखो करे अन्य आपना शाम सु जो हजी वो छूप पड़ियों तो आम उंगलियों में आम फेरवे एटले येना चरणनी सेवा करे तो ओभी बांसुरी मोद ना पावत है बजदी ही रहती है बजदी ही रहती है ना खिल सोती है ना हमें सुने जेती है गेवी आने तपस्या सु आना भाग्या छे जो आग गोपी जनो आधी देवी के छे भृष्णा ध्रामरत्मी अधिकारी छेटले के सहज एक इनने एक इर्षा भावावावे छे एक बीजी सकी कहवा लागी ब्रिंदावनं सकिभुवो वितनोत किर्थी यर्देवके जुदपदाम बुझ लुब्ध लक्ष्मी गोविंद वेनुमनुमत्तम यूरंद्रत्यों प्रेक्षाद शांग वपरतान्य जाहस्तसर्पं वे रूबः जावं प्रिश हाँ, आजो ने वपर जावं पुण साथ वे रूबः जावद श्काँ, आजो ने वपर जावं प्रिस genuinely उपरतान्य जावं पपन साथ वे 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 ब्रंदा वनम सकिभुव वितनोत किर्ति यत देवकी सुथ पदाम जब्ध लक्ष्मी जो आश्लोक मां देव की सुथ कहीन भगवान ने संबोधित करया है देव की सुथ यह एक एक श्लोक पर इतनी सुंदर यह आचायर जी की व्याख्या है भावार्थ है अर्जो विस्तारानों बहुँ करवा जीशने हुंतो तो आखी राद आ वे विदू गितत चाल्चे पजी आनों संबन्द शी महाप्रभुजी थेट रामायन ना प्रसंग मां अर्ट रूशी उज्ञार भगवाण ना दर्शन करया अने यह अंदर स्त्री भाव प्रकत थो अने पजी प्रभु आगर पदारी गया तो पाच्छो पूभाव आवी गयो श्महाप्रभुजी केए चे ब्रज्मा आप बन्म्य भाव प्रकत थेया स्त्री भाव अने प्रगट थेयो एक पूटना ये फूतना ये सोड़ अजार बाड़को ने मारी नाख्या पची भगवाने एनो उतार एनो मनुरत पेरीते पूर्ण करेयो जारे ब्रजरज हतु ब्रजरज ने एक तो पूतना नो पांद करेयो अने एना अंश ने पूताना जठर माँ प्रजरज नो पढ़श करावी ने एमने मुक्त तर्या एमने आनन्द आपेयो अने हवे जे स्त्री भाव जे प्रकट थेयो कि आ कुमारी काओ ना रूपमा कौन के गौड़ प्रदेश थी जे नंद बाबा लईने आवे आता अने इब्रजमा लईने आवे आने नंद भव प्रभुमा एमने पती भाव छे अवे जो यसवदा नंद तरीके ब्रभुने सम्पब्रभुक्त संबोजन आपे तो तो पच्छी रसा भास थाई जाए काण के भाई बेननों संबंद स्थापित थाई जाए का समझाई छे ने वाद एटले आई यां गोपी जनों शी महाप्रभुजी सुभाद्री मां काई जे कि देव की सुद्ध कहीन है काण के प्रभु मां एमनों जनी है कि जारे प्रभु वेडुनाद करे छे च्यार एपटा ना कृष्ण सार नाम नापती साथे आहीर नियों की म्रजियों प्रभु ना दर्शन करे छे और तो और सकी यह यह जो यह व्रग कि यह जो हिर्निया जो हैं उनकी जो आंखें हैं वह आंखें देखके अपने प्रियतम को शीराधाजी स्वामनी जी के नेत्र को स्मरण हो जाए तो प्रभु को आनन दिवाएवे वाली ये सब हिर्णियां और तो और कि धन्यास्वमूडमतो पिहरिण्या देताययाननन मुपात विचित्रवेश के दर्शन कर वेवाली अब गोपियों अचार जी के रहे कि ये विचित्रवेश क्या है जि महाप्रभु जी बता रहे हैं सिस्वमूदमे == भारी भारे शिंगार धरावे लो ये तो पची त्यासी थाए सखावसु करे ठाकोषी ने वंध्य संपत्थितिए युक्त करे rh Cel अहले भारी भारी मणी ना कुंटलों भदा हार ने बदु काडि ने पुश्पनी माला धरावे पुष्पन करन्या फूलड धरावे पुश्पो नी आक्कोः शिंगार धरावे जुना शिंगार वड़ा करे तो ये ज्यारे शिंगार वड़ा करे छे ए समय मा प्रभुना चरण कमल नाभी प्रदेश वक्ष स्थल ए सर्वांग ना दर्शन आ मूड आ हिर्नियो प्रभुना करीले छे विचित्र वेश ना दर्शन प्रभु वीचारे आतो मूड छे आमनी जामेशे नी लाज शरम अनंहें हमारी सामें त्यारे आवे त्यारे तो आवा भारी भारी शिंगार नेवस्ट्र ने धर्वीश ने विचित्र वेश ना दर्शन नतिधाता हमारा धी महत्बागनीशाली तो जनी ये हिर्मी ओझे गावश्च क्रश्ण मुख निर्गित वेणु गीत पियूश मुक्त वित कैन पुटै पिवन्त्यह शावास्तु नस्तन पया कव लास्म तस्थुर वो विंद मात्मनि द्रशाश्रक लास्रुशंद्य। का इए जो अगा की व्यावाश्च क्रश्ण मुख निर्गित वेणु गीत पियूश मुथ पित कैन पुटै ही पिवन्त्यह यारे प्रभु वेणु नाद गरेत यारे आगाए जो वो तक कान में ओपर करीदें कई न पुटाई ही तक अए कानों आ आम दोना बनावी ते जिक्पों यह द्रश्य बता रहेँ शिचो केजी बेढुनात ले ऐन अट रहें गाइणा कान आम उपर कई न पुटाई ही अवे आम मोडामा घास छे पीन आवेल उपर जिया वेणु अरे सकी ये पशु पंकी तो देख